हेलो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे प्रतिशत पढ़ रहे हैं। प्रतिशत के अंदर हम पार्ट फाइव पढ़ रहे हैं। प्रतिशत के चार वीडियो मैंने पहले बना दिया, ये है प्रतिशत का वीडियो फाइव। या इस पे इस वीडियो को मैं लेवल वन वाले playlist में डालूंगा। और आज हम जो question करेंगे, question नंबर इक्यावन से लेकर question नंबर साठ तक हम यहाँ पे करेंगे। question नंबर इक्यावन से question नंबर साठ तक हम यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे शुरू करते हैं question नंबर इक्यावन। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं question नंबर इक्यावन हम यहाँ पे शुरू कर रहे हैं। question नंबर इक्यावन में लिखा हुआ है, जो हमें मैं लिख बता देता हूँ यहाँ पे। question नंबर इक्यावन में हमारे पास लिखा हुआ है कि बीस प्रतिशत कमीशन देता। कमीशन कितना दे रहा है वो? बीस प्रतिशत दे रहा। और जो बोनस है वो बोनस कितना दे रहा है? दस प्रतिशत। लेकिन ध्यान रखना, जो दस प्रतिशत बोनस दे रहा है वो शुद्ध लाभ पे दे रहा है। और शुद्ध लाभ क्या है यहाँ पे? लाभ माइनस बोनस। दूसरी बात यहाँ पे क्या बोल रहा है, उसकी जो बिक्री है वो दस लाख है और उसकी जो कमाई है सेल्समैन की जो विक्रेता उसकी कमाई है एक लाख बत्तीस हज़ार उसकी कमाई दे रखा है। और हमें यहाँ पे ज्ञात करना सेल्समैन की कुल कमाई यहाँ पे ज्ञात करना है, सेल्समैन की कुल कमाई यहाँ पे ज्ञात करना है। ये जो लाभ है वो कंपनी का, हमें सेल्समैन की कमाई ज्ञात करना है, ये कंपनी के लिए ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बीस प्रतिशत को हम समझते हैं पहले। बीस प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, बीस प्रतिशत हमारे पास यहाँ पे है तो बीस प्रतिशत को हम लिख सकते हैं एक बटे हुए पाँच। और ये क्या है यहाँ पे, कमीशन है। कमीशन किस पे, कुल बिक्री पे। तो ये हमारे पास नीचे की जो संख्या है मूल संख्या होगी, तो ये क्या हो जाएगी, कुल बिक्री हो जाएगी यहाँ पे, कुल बिक्री। कुल बिक्री ये है तो बोनस कितना हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी कमीशन, कमीशन की प्रतिशत है तो ये ऊपर क्या हो जाएगा, कमीशन। तो ये हो जाएगा इसका कमीशन। कुल बिक्री और कमीशन हमें यहाँ पे पता चल चुकी है। ये किस पे है, कमीशन पे, तो कुल बिक्री आ जाएगी, कमीशन ही आ जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुल बिक्री हमारे पास कितनी है, दस लाख, यानी कि पाँच का मतलब हमारे पास कितना है यहाँ पे, पाँच का मतलब हमारे पास यहाँ पे दस लाख है। तो एक का मतलब हमारे पास कितना हो जाएगा, दो लाख। एक का मतलब हमारे पास कितना हो जाएगा, दो लाख। तो ये हो गए हमारे पास एक का मतलब दो लाख। तो इस प्रतिशत को हमने समझ लिया। अब बोनस को भी समझ लेते हैं हम यहाँ पे। बोनस के अंदर क्या दे रखा है, दस प्रतिशत। दस प्रतिशत का मतलब हम समझ सकते हैं एक बटे दस। ये जो दस प्रतिशत बोनस है तो ये बोनस के लिए दिया हुआ है, और बोनस किस पे, शुद्ध लाभ पे। तो नीचे ये क्या आ जाएगा, शुद्ध लाभ। ये जो बोनस है वो किस पे दे रखा है, शुद्ध लाभ पे। question में लिखा हुआ है कि जो बोनस है वो शुद्ध लाभ पे दे रहा है। इसका मतलब नीचे की जो संख्या है वो क्या होगी, शुद्ध लाभ। तो ऊपर क्या हो जाएगा, इसका बोनस हो जाएगा।
ये हो जाएगा उसका बोनस। यानी कि यदि उसका जो शुद्ध लाभ हो वो दस होगा तो उसका बोनस कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें क्या ज्ञात करना है, देखो यहाँ पे दो चीज़ दी हुई है हमारे पास, एक तो उसकी कमाई दे रखी है, एक बार मैं देख लेता हूँ, सॉरी यहाँ पे कमाई नहीं, यहाँ पे लाभ दे रखा है, लाभ है एक लाख बत्तीस हज़ार और यहाँ पे बिक्री दे रखी है दस लाख की, है ना। तो ये था हमारे पास। यहाँ पे क्या देख रखा है, लाभ दे रखा है, और हमारे पास देखो लाभ क्या है, ये इस तरह से शुद्ध लाभ के अंदर हम बोनस जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, लाभ मिलेगा। शुद्ध लाभ के अंदर, क्योंकि ये पक्षांतरण होकर इधर आएगा, ये बात question में लिखी हुई है, तो यहाँ पे देखो इसको इधर पक्षांतरण करूँगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, यहाँ पे लाभ मिल जाएगा, और लाभ ही हमें यहाँ पे दे रखा है, तो लाभ कहाँ पे मिलेगा, इधर हो जाएगा, शुद्ध लाभ प्लस बोनस, तो हमें क्या मिलेगा, लाभ। तो यहाँ से आप देख सकते हो लाभ, लाभ यहाँ पे क्या हो जाएगा, दस तो शुद्ध लाभ हो जाएगा, एक बोनस हो जाएगा, तो लाभ का मतलब कितना है, ग्यारह। और यहाँ पे लाभ हमें कितना दे रखा है, एक लाख बत्तीस हज़ार, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें एक का मान निकालना पड़ेगा, किसका मान, एक का मान, तो कितना आ जाएगा, एक का मान हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि ग्यारह का ही है तो ग्यारह से काट देंगे इसको, इधर एक हो जाएगा तो इधर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास एक का मान यहाँ पे। अब यहाँ पे देखो हमें यहाँ पे क्या याद करना है, कमाई याद करना है, कुल कमाई कितनी होगी उसकी, सेल्समैन की। सेल्समैन की कमाई कितनी होगी, उसका कमीशन जितना मिलेगा वो, और साथ के अंदर उसका बोनस। तो बोनस तो यहाँ पे देखो एक है, और एक का मतलब ये है, तो एक तो ये हो जाएगी उसका बोनस, बोनस तो हो जाएगा ये, और यहाँ पे उसका जो कमीशन है, कमीशन कितना है एक, और एक का मान यहाँ पे हमने क्या निकाला दो लाख। तो ये दोनों का टोटल मिला के उसकी कमाई हो जाएगी। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, दोनों को जोड़ लेते हैं, यहाँ पे तो कितना है दो लाख, ये तो हो जाएगा दो लाख, इसके अंदर हम ये जोड़ देते हैं तो ये हो जाएगी उसकी कमाई। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे दो लाख बारह हज़ार उसकी क्या हो जाएगी, कमाई हो जाएगी। तो question नंबर इक्यावन का आंसर हो जाएगा ये। अब हम question नंबर बावन करते हैं हम यहाँ पे, तो इसको मैं मिटा देता हूँ यहाँ से। अब हम question नंबर बावन करते हैं। question नंबर बावन में लिखा हुआ है कि जो कुल बिक्री है उस पर क्या मिलता है, सात प्रतिशत कमीशन देता है। फिर दूसरी कंडीशन में वो बोल रखा है कि वो वेतन देता है तीन हज़ार रुपये, और तीन हज़ार रुपये वेतन देता है, और साथ में के आगे क्या बोल रहा है कि दस हज़ार से अधिक, दस हज़ार से अधिक की बिक्री पे क्या देगा, चार प्रतिशत कमीशन देगा। तो यह तो हो गई पहली कंडीशन, ये हो जाएगी दूसरी कंडीशन। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि पहली कंडीशन से जितनी कमाई होगी, दूसरी कंडीशन से क्या हो जाएगी, आठ सौ रुपये अधिक मिलेगा। यानी कि दूसरी कंडीशन यदि वो लेता है तो उसके अंदर क्या होता है, आठ सौ रुपये का फ़ायदा होता है उसको। तो हमें यहाँ पे क्या बताना है, कुल बिक्री बताना है कि कुल बिक्री यहाँ पे कितनी है। तो हम इसको क्या करेंगे, पहले की तरह जैसे हमने पहले question किया था वैसे ही करेंगे यहाँ पे भी। तो यहाँ पे क्या है, दस हज़ार है, यहाँ पे दस हज़ार है और दूसरी कंडीशन यहाँ पे क्या है, दस हज़ार से ज़्यादा की है। एक तो दस हज़ार और दस हज़ार से ज़्यादा। तो पहली कंडीशन की अभी यदि हम बात करें तो पहली कंडीशन पे क्या मिल रहा है, सात प्रतिशत मिल रहा है। यानी कि पहली कंडीशन पे इसको कितना मिलेगा, यहाँ पे सात प्रतिशत, और यहाँ पे भी कितना मिलेगा, सात प्रतिशत, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ पहले कंडीशन में उसको सात प्रतिशत कमीशन मिलता है, बोनस की बात यहाँ पे नहीं चल रही है। तो यहाँ पे भी सात प्रतिशत कमीशन, यहाँ पे भी सात प्रतिशत कमीशन। अब हम बात करते हैं यहाँ पे दूसरी कंडीशन की। तो दूसरी कंडीशन में क्या हो रहा है, पहले तो क्या होता है, तीन हज़ार उसको वेतन मिलता है यहाँ पे, तो यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, तीन हज़ार मिल जाएगा। फिर बाकी आगे की बात करें तो आगे क्या हो रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे उसको चार प्रतिशत कमीशन मिलता है, तो यहाँ पे चार प्रतिशत कमीशन मिलता है। अब ध्यान रखना ये जो सेकंड कंडीशन है ना, इसमें आठ सौ रुपये ज़्यादा मिलेगी उसको। तो अब हम देखते हैं कि उसके क्या साथ क्या क्या हो रहा है। यहाँ पे सबसे पहले सात प्रतिशत होगा, यहाँ पे पहली कंडीशन में कितना मिलेगा उसको, इसका सात प्रतिशत, तो यहाँ पे सात प्रतिशत करेंगे तो कितना आएगा, सात प्रतिशत का मतलब यानी कि दस हज़ार का सात प्रतिशत लेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सात सौ। यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा सात सौ, यानी कि यहाँ पे कितना कमाएगा वो, सात सौ कमाएगा। यानी कि पहली जो कंडीशन है उसमें से उसमें केवल वो क्या कमा रहा है, सात सौ कमा रहा है। तो इनका डिफरेंस यदि हम देखें तो कितना कम ज़्यादा कमा रहा है, तो सेकंड स्थिति के अंदर आप देख सकते हो सेकंड कंडीशन में ये ज़्यादा कमा रहा है, कितना ज़्यादा कमा रहा है, दो हज़ार तीन सौ। तो यहाँ पे दो हज़ार तीन सौ रुपये ज़्यादा कमा रहा है। कौन सी कंडीशन में कमा रहा है, सेकंड में। लेकिन हमें पता है कि इतना ज़्यादा नहीं कमा रहा वो, कितना ज़्यादा कमा रहा है, आठ सौ। तो कितना कम करना पड़ेगा, इसे कम करना पड़ेगा, जाहिर सी बात है, तभी जाके आठ सौ बचेगा। तो कितना कम करना पड़ेगा, तो आठ सौ तो हम छोड़ देते हैं, आठ सौ के अलावा कितना कम करना पड़ेगा, तो इसमें से आठ सौ हम माइनस कर देते हैं, तभी हमें पता चलेगा कि कितना इसमें से ख़त्म करना है हमें। यानी कि यहाँ पे इसको माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक हज़ार पाँच सौ, यानी कि एक हज़ार पाँच सौ ख़त्म करेगा। कहाँ ख़त्म होगा वो, यहाँ ख़त्म होगा। कैसे ख़त्म होगा, क्योंकि यहाँ पे तो ज़्यादा है और यहाँ पे कम है। तो दूसरी कंडीशन में यहाँ पे क्या हो रहा, तीन प्रतिशत की कमी हो रही है उसको, क्योंकि यहाँ पे सात प्रतिशत है, यहाँ पे चार प्रतिशत है। यहाँ पे मान लेते हैं हम, यहाँ पे कितनी राशि है, एक्स राशि है, यहाँ की बिक्री क्या है, एक्स है। तो यहाँ पे देखो कितना प्रतिशत की कमी हो रही है उसको, तीन प्रतिशत की, यानी कि एक्स पे तीन प्रतिशत की उसको क्या हो रही है, कमी हो रही है। तो तीन प्रतिशत की कमी हो रही है, वो जो कमी है वो किसकी पूर्ति करेगा, इसकी एक हज़ार पाँच सौ की। तो यहाँ पे हम इसको किस तरह से लिखेंगे, एक्स का तीन प्रतिशत, तीन प्रतिशत का मतलब तीन बटे सौ, ये हो जाएगा तीन प्रतिशत। ये किसको बैलेंस करेगा, एक हज़ार पाँच सौ को, ये हो जाएगा इस तरह से। तो यहाँ से हम काट लेंगे, यहाँ पे आ जाएगा पाँच और ये दो जीरो है जो उधर चल जाएगा, तो एक्स का मान हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा ये आ जाएगा पचास, सही है। तो एक्स का मान आ गया ये हमारे पास। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमें क्या करना, कुल बिक्री कितनी है, कुल बिक्री कितनी है, ये तो है एक्स का मान, और यहाँ पे कितनी है दस हज़ार, तो दस हज़ार इसके अंदर जोड़ेंगे हम तो कुल बिक्री आ जाएगी। तो दस हज़ार इसके अंदर जोड़ देते हैं हम, तो यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास साठ हज़ार। तो हमारे पास कितना हो गया यहाँ पे साठ हज़ार, तो साठ हज़ार इस, इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा इसका आंसर। तो question नंबर बावन का आंसर कितना हो जाएगा साठ हज़ार। question नंबर तिरपन करते हैं हम यहाँ पे। question नंबर तिरपन के अंदर हमारे पास क्या है, चावल का जो चीनी का जो मूल्य है वो बीस प्रतिशत बढ़ जाता है, यानी कि चीनी का मूल्य बीस प्रतिशत बढ़ जाता है, तो हमें चीनी की खपत में कमी करनी पड़ेगी। कितनी कमी करनी है ये हमें बताना है। कंडीशन क्या है, जो खर्च है वो स्थिर रहेगा। तो बीस प्रतिशत को समझते हैं, बीस प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं बीस प्रतिशत है हमारे पास, बीस प्रतिशत को लिख सकते हैं एक बटे पाँच, यानी कि चीनी का जो मूल्य है अगर पहले पहले कितना हो पाँच, तो अगली बार में क्या हो जाएगा एक बढ़ जाएगा, क्योंकि ऊपर वाली संख्या को बढ़ाना तो अगली बार में कितना हो जाएगा छः। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मूल्य, जो मूल्य है एक तो कंडीशन, दो कंडीशन होगी, एक तो पहले और एक बाद। पहले कितना है पाँच है, मूल्य पहले कितना है पाँच है, तो बाद में कितना हो जाएगा पाँच और एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा छः, यानी कि जो मूल्य है जो चीनी है, चीनी का मूल्य पहले पाँच है, बाद में कितना हो जाएगा छः। तो खपत कितनी होनी चाहिए, खपत हमें अपनी अपनी इच्छा से फिक्स करना है। कैसे करना है कि उसका जो खर्च है वो फिक्स रहे। तो नीचे क्या आ जाएगा खर्च, तो खर्च फिक्स रहना चाहिए। अगर मैं यहाँ पे पाँच लेता हूँ तो यहाँ पे कितना, यहाँ पे छः लेता हूँ तो यहाँ पे कितना लेना पड़ेगा पाँच, तभी जाके इनको गुणा करेंगे तो यहाँ पे भी तीस आएगा और यहाँ पे भी कितना आ जाएगा तीस। तो यहाँ पे आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि गुणा करने के बाद हमें खर्च मिलता है, तो गुणा करेंगे तो दो संख्याओं को गुणा करने पर समान वैल्यू आती है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे पाँच है तो मैंने यहाँ पे छः ले लिया, क्योंकि यहाँ पे छः है तो फिर यहाँ पे पाँच हो जाएगा, तो यहाँ पे छः गुणा पाँच, यहाँ पे छः गुणा पाँच, तो दोनों जगह पे हमें क्या क्या मिल जाएगा तीस, यानी कि खर्च दोनों जगह पे हमारा क्या हो जाएगा सेम। यानी कि यहाँ पे जो हमें खपत लेनी थी ऐसी संख्याएं लेनी थी जिससे रिजल्ट हमें सेम मिले, तो यहाँ पे हमने इस तरह से ले लिया। तो यहाँ पे तो हमने ले लिया छः और यहाँ पे ले लिया पाँच, तो ये क्या है खपत है। तो पहले की जो खपत है वो छः थी, बाद में खपत कितनी करनी पड़ी पाँच, तो खपत में कितनी कमी करी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो छः से एक के अंदर आएंगे तो कितने की कमी हुई, एक की कमी हुई, तो हमने एक की कमी कर दी, किस पे की छः पे, तो कितना हो जाएगा एक बटे छः। अब एक बटे छः को प्रतिशत में बदलना है तो या तो आपको डायरेक्ट प्रतिशत याद हो सकती है कि एक बटे छः को हम क्या लिख सकते हैं, या आपको याद नहीं है तो आप सौ से गुणा कर सकते हो। सौ से गुणा करोगे तो आपको मिलेगा सोलह से एक बटे छः दो, दो बटे तीन, सोलह से दो बटे तीन। अगर आपको याद है तो आप याद हो तो डायरेक्ट लिख सकते हैं, मुझे याद थी इसलिए मैंने डायरेक्ट लिख दिया। एक बटे छः को हम क्या लिख सकते हैं, सोलह से दो बटे तीन प्रतिशत लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा इस question का आंसर। question नंबर तिरपन का आंसर हो जाएगा सोलह से दो बटे तीन प्रतिशत। question नंबर चौवन कर रहे हैं हम यहाँ पे। question नंबर चौवन में लिखा हुआ है कि जो चीनी का मूल्य है वो बीस प्रतिशत कम हो जाता है, तो खपत में कितनी वृद्धि करें कि खर्च ना बढ़े। तो यहाँ पे देखो बीस प्रतिशत कम हो जाता है, तो बीस प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, एक बटे पाँच, यानी कि चीनी का मूल्य यदि पहले पाँच होगा तो अगली बार में क्या हो जाएगा, पाँच से एक कम करेंगे तो चार हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं मूल्य, यहाँ पे पहले और फिर यहाँ पे बाद, दोनों कंडीशनों की बात करेंगे। पहले चीनी का मूल्य कितना हमारे पास पाँच है, बाद में क्या हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है तो यहाँ पे क्या करेंगे, पाँच में से एक कम करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार। तो यहाँ पे खपत, खपत हम क्या करेंगे, उल्टी ले लेंगे इसका, इधर चार लेंगे तो इधर पाँच, क्योंकि गुणा करने पर समान संख्या मिलनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ खर्च ना बढ़े, खर्च बढ़ेगा नहीं तो सेम रहेगा, सेम रहेगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे बीस और यहाँ पे भी कितना हो जाएगा बीस। आप गुणा करके देख सकते हो दोनों जगह पे क्या आ जाएगा, बीस बीस आ जाएगा। तो यानी कि ये हमारी जो कंडीशन है प्रश्न के अनुसार सही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारी खपत है वो कितनी बढ़ी, पाँच से कितनी हो गई, सॉरी चार से कितनी हो गई, पाँच, यानी कि एक की वृद्धि हो गई। कितनी हुई, एक की वृद्धि, किस पे हुई, चार पे, तो सौ पे, तो ये आ जाएगा प्रतिशत आ जाएगा, क्योंकि सौ से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्रतिशत में बदल जाएगा, तो क्या आ जाएगा, ये पच्चीस आ जाएगा, तो पच्चीस प्रतिशत, यानी कि हमें कितनी वृद्धि करनी चाहिए, पच्चीस प्रतिशत वृद्धि करनी चाहिए। ये हो जाएगा question नंबर चौवन का आंसर। question नंबर पचपन कर रहे हैं हम यहाँ पे। question नंबर पचपन में लिखा हुआ है चीनी का मूल्य तीस प्रतिशत घट जाता है और उसका जो खर्च है वो भी दस प्रतिशत घट जाता है। तो हमें यहाँ पे बताना है कि चीनी के मूल्य, चीनी के खपत में कितनी प्रतिशत वृद्धि की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीस प्रतिशत को मैं लिख सकता हूँ तीन बटे दस, तीस प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, तीन बटे दस, और दस प्रतिशत को लिख सकता हूँ मैं एक बटे दस, इस तरह से लिख सकते हैं हम। अब यहाँ पे देखो मूल्य लिख लेता हूँ एक तो मूल्य, दूसरा लिख देता हूँ यहाँ पे खपत, और तीसरी कंडीशन होगी यहाँ पे खर्च की, और यहाँ पे पहले वाली कंडीशन और बाद वाली कंडीशन।
अब यहाँ पे देखो मूल्य जो है पहले कितना है हमारे पास दस है, तो यहाँ पे लिख देता हूँ मूल्य पहले कितना है दस, बाद में क्या हो रहा है घट रहा है, घट रहा है तो क्या हो जाएगा तीन कम करेंगे दस में से तो कितना हो जाएगा सात हो जाएगा, यानी कि पहले मूल्य दस था तो अब कितना हो जाएगा सात। खपत के अंदर हमें नहीं पता खपत में क्या हो रहा है, हमें खर्च के बारे में दिया हुआ है कि पहले दस है तो हमने यहाँ पे लिख दिया पहले हमारा खर्च कितना दस, अब कितना हो गया खर्च तो कम हो रहा है, कम हो रहा है तो दस में से एक कम करना है तो कितना हो जाएगा नौ, यानी कि नौ हमारे पास खर्च हो रहा है। अब देखो कुल खर्च के अंदर मूल्य का भाग देंगे तो खपत आ जाएगी, तो यानी कि दस के अंदर दस का भाग देंगे तो हमें कितना मिला एक, यानी कि यहाँ पे खपत कितनी होनी चाहिए एक। यहाँ पे कुल खर्च हमारे पास कितना है नौ, तो नौ और इसके अंदर हमारे पास मूल्य कितना सात, तो सात का भाग देंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा नौ बटे सात। अब आप देख सकते हो हमें किसी से मतलब नहीं है, हमें केवल मतलब है खपत से, तो हम खपत पे फोकस करेंगे, बाकी और मूल्य से यानी कि और राशि यहाँ पे जो भी लिखी हुई उनको हमें काम में नहीं लेना, हमें किसको काम में लेना एक और नौ बटे सात को। अब यहाँ पे देखो ये तो क्या आ गई भिन्नात्मक आ गए, तो यहाँ पे हम भिन्न के साथ काम करेंगे तो हमारे लिए थोड़ा सा कठिन हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे इसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। कैसे चेंज करेंगे, इसको काट दो, इससे हम कोई मतलब नहीं है इस बार, इससे मतलब नहीं है। अब हम इस संख्या को अपनी चाहिए जैसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देखो यहाँ पे सात से प्रॉब्लम हो रही है तो हम क्या करें सात से गुणा कर देते हैं इस लाइन को पूरी को। यहाँ से सात से गुणा करेंगे तो इसको तो मैं काट के कितना लिख देता हूँ सात, क्योंकि एक को सात से गुणा करेंगे तो कितना आएगा सात, और इसको भी सात से गुणा करेंगे तो इसको काट के मैं क्या लिख देता हूँ नौ। तो अब हमारे पास ये क्या हो जाएगा ईजी हो गया। कैसे हो गया, यहाँ पे हमारे पास कितनी वृद्धि हमें देखना, तो यहाँ पे सात से कितना हो गया नौ, वृद्धि कितने की दो की वृद्धि हो गई, दो की वृद्धि हो गई, किस पे हुई सात पे। अब हमें इसको प्रतिशत में बदलना है, अगर आपको प्रतिशत में बदलना है तो या तो आपको डायरेक्ट याद होगा बेसिक प्रतिशत उससे कर सकते हो, याद नहीं है तो आप सौ से गुणा कर सकते हो इस तरह से, तो आपको प्रतिशत में आ जाएगा। मुझे याद है तो मैं वो तरीका बता देता हूँ कैसे आएगा। एक बटे सात को हम क्या लिखते हैं चौदह से दो बटे सात प्रतिशत, एक बटे सात को हम इस तरह से लिखते हैं, तो दो बटे सात को कैसे लिखेंगे दो से गुणा करके, तो यहाँ से दो से गुणा करेंगे तो दो बटे सात हो जाएगी, इधर दो से गुणा करेंगे तो अट्ठाईस से चार बटे सात, यहाँ से आप भाग दो से गुणा करके सात से भाग दोगे तो भी यहाँ पे आपको कितना मिलेगा अट्ठाईस से चार बटे सात प्रतिशत, दोनों से सेम मिलेगा। अगर आपको बेसिक परीक्षण याद है तो आप ऐसे कर सकते हो। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा अट्ठाईस से चार बटे सात प्रतिशत की हमें वृद्धि करनी पड़ेगी किसमें खपत के अंदर, तब जाके ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। question नंबर छप्पन करते हैं हम यहाँ पे। question नंबर छप्पन में लिखा हुआ है जो चीनी का जो मूल्य है वो बीस प्रतिशत घट जाता है, जो उसका कुल खर्च है वो भी चार प्रतिशत घट जाता है। तो हमें यहाँ पे चीनी का जो खपत है उसमें कितना प्रतिशत वृद्धि करना ये हमें यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे इसको प्रतिशत को हम समझते हैं, यहाँ पे एक बटे वो ये बीस प्रतिशत को हम लिख सकते हैं एक बटे वो पाँच, बीस प्रतिशत को हम लिख सकते हैं एक बटे हुआ पाँच, और चार प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, एक बटे हुए पचास। लेकिन मैं एक बटे हुए पचास नहीं लिखकर क्या लिखूंगा, एक बटे हुए सौ ही लिख देता हूँ, ये चार बटे हुए सौ ही लिख देता हूँ इसको। दो बटे हुए पचास यानी कि एक बटे हुए पच्चीस लिख सकते हैं हम इसको। एक बटे हुए पच्चीस ना लिखकर मैं क्या लिख रहा हूँ इसको, चार बटे हुए सौ, क्योंकि पच्चीस के साथ कैलकुलेशन करने से ज़्यादा आसान है सौ के साथ करना, इसलिए मैं इसको इस तरह से लिख देता हूँ। तो यहाँ पे अब हम पहले की तरह ही लिख देते हैं सारी चीज़ों को। एक तो यहाँ पे मूल्य की बात हो रही है, फिर यहाँ पे खपत की बात होगी, फिर यहाँ पे खर्च भी होगा उसका कुछ। पहली कंडीशन लिख देते हैं यहाँ पे, फिर यहाँ पे बाद वाली कंडीशन। तो सबसे पहले हम देखते हैं मूल्य। मूल्य यदि पहले पाँच था तो यहाँ पे मूल्य में क्या हो रही है, कमी हो रही है, तो पाँच से एक कम करेंगे तो कितना रह जाएगा, चार रह जाएगा। फिर दूसरी कंडीशन में क्या है, खर्च। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मैंने पहले की जो वीडियो वन टू जो भी थे उनके अंदर ये सारी चीज़ें समझा रखी है कि हम ऐसा क्यों करते हैं। फिर खपत की बात करेंगे तो खपत के बारे में कुछ नहीं दिया हुआ तो इसको यहाँ पे छोड़ देंगे। खर्च की बात कर रहा है यहाँ पे, खर्च पहले कितना सौ है, तो यहाँ पे खर्च मैंने पहले कितना कर दिया, सौ कर दिया। तो बाद में खर्च देखो पहले सौ है, अब बाजू के अंदर बाजू में क्या होगा, चार कम हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, छिन्नवे हो जाएगा, ये हो जाएगा इस तरह से। अब हमारे पास यहाँ पे खपत ज्ञात करना, खपत कैसे ज्ञात करेंगे, सौ से गुणा, सौ से यहाँ पे देखो सौ कितना आ रहा है, खर्च आ रहा है, और मूल्य कितना पाँच, तो सौ के अंदर पाँच का भाग दे लेंगे तो सौ बटे हुए पाँच, तो कितना आ जाएगा बीस। तो यहाँ पे खपत कितनी है हमारे पास, बीस है। इसी तरह से यहाँ पे करेंगे, छिन्नवे के अंदर हम भाग देंगे चार का, तो कितनी बार जाएगा, बारह बार। तो ये हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे देखो खपत क्या है, खपत बीस थी, बीस से कितनी हो गई बारह, बीस से कितनी हो गई बारह। तो खपत में यहाँ पे क्या हो रहा है, सॉरी यहाँ पे चौबीस है, क्योंकि छिन्नवे के अंदर चार से भाग देना है तो कितने आएगा, चौबीस आएगा, चौबीस बारह। तो यहाँ पे आप देखो खपत कितनी है यहाँ पे, बीस से कितनी हो गई, चौबीस हो गई। तो बीस से चौबीस हो गई तो कितनी वृद्धि हुई, चार की वृद्धि हो गई, तो चार बढ़ गया हमारे पास। कितने पे बढ़ा, बीस पे बढ़ा, तो यहाँ पे बीस पे चार की वृद्धि। तो हम इसको काट लेते हैं, एक बटे पाँच आ जाएगा काटेंगे तो। अब एक बटे पाँच को हमें प्रतिशत में बदलना है, तो या तो आपको डायरेक्ट पता होगा या आप इसको क्या कर सकते हो, गुणा कर, ये सौ से गुणा कर सकते हो। सौ से गुणा करो तो कितना आ जाएगा, बीस प्रतिशत आ जाएगा। यहाँ पे कैसे भी करो बात सेम है। यहाँ पे कितना आ गया, बीस प्रतिशत। तो question नंबर छप्पन का आंसर हमें मिला है बीस प्रतिशत। question नंबर सत्तावन कर रहे हैं हम यहाँ पे। यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो चीनी का मूल्य है वो बीस प्रतिशत बढ़ जाता है, इस बार बढ़ रहा है। जो व्यय है, व्यय यानी कि व्यय है, खर्च है, खर्च भी क्या हो रहा है, पाँच प्रतिशत बढ़ रहा है। और यहाँ पे कंडीशन भी यहाँ पे इस तरह से दे रहा हुआ है, जो वास्तविक खपत है वो क्या है, दो सौ अस्सी किलोग्राम है। यानी कि यहाँ पे हमें खपत दे रखा है, तो हमें यहाँ पे जो खपत में परिवर्तन करना है वो भी क्या आ जाएगा, प्रतिशत में आएगा, यानी कि किलोग्राम में आएगा। तो हमें किलोग्राम में यहाँ पे मात्रा बताना है। तो पहले की तरह करते हैं हम यहाँ पे।
मूल्य, खपत और हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, खर्च। अब यहाँ पे पहले वाली कंडीशन है एक तो, और एक बाद वाली कंडीशन है। तो यहाँ पे देखो इसको प्रतिशत में बदलेंगे हम, प्रतिशत में लगे बदलेंगे तो कितना आ जाएगा, एक बटे पाँच। पाँच प्रतिशत को हम पाँच बटे सौ लिख लेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लिख देता हूँ, चलो मैं पाँच बटे सौ लिख देता हूँ इसको। तो काट सकते हैं हम काटने में, लेकिन ऐसे ही रहने देते हैं इसको। तो यहाँ पे आप देखो मूल्य है वो बढ़ जाता है, यानी कि पहले पाँच था तो अब कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, क्योंकि बढ़ रहा है तो एक बढ़ाएंगे हम यहाँ पे। और यहाँ पे खर्च की बात करें, यहाँ पे कितना है, सौ है, तो कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच हो जाएगा यहाँ पे। इस तरह से हो जाएगा खर्च, इस तरह से हो जाएगा। अब हम खपत की बात करते हैं, तो खपत की बात करेंगे तो यहाँ पे देखो सौ के अंदर पाँच का भाग दे के निकाल लेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस। तो यहाँ पे खपत बीस है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, सेम काम यहाँ पे भी करना, एक सौ पाँच के अंदर छः का भाग देंगे तो ये आ जाएगा। इसको ऐसे लिख लेते हैं हम यहाँ पे पहले तो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे पास जो परिवर्तन हो रहा है वो किस तरह से हो रहा है। खपत की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, तो हमें मूल्य से अब कोई मतलब नहीं रहा, खर्च जो खर्च है उससे भी कोई मतलब नहीं, हमें केवल इस राशि से मतलब है। यहाँ पे छः यहाँ पे प्रॉब्लम कर रहा है, आपको दिख रहा है, क्योंकि छः का भाग देना है। तो हम क्या करेंगे, पूरी लाइन को छः से गुणा कर दें। छः से गुणा करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, इसको मैं काट के लिख देता हूँ एक सौ बीस। यहाँ से छः से गुणा करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक सौ पाँच। यानी कि अब हमें केवल इस राशि से मतलब है। किससे मतलब है, पहले जो खपत है वो एक सौ बीस है तो बाद में कितनी हो जाएगी, एक सौ पाँच हो जाएगी। यानी कि वृद्धि यहाँ पे क्या हो रही है, कमी हो रही है। खपत में क्या हो रही है, कमी हो रही है। कितने की कमी हो रही है, एक सौ बीस से एक सौ पाँच पे चल गया, इसका मतलब पंद्रह की कमी हो रही है। खपत में क्या हो रही है, पंद्रह की कमी हो रही है। कमी हो रही है पंद्रह की, किस पे हो रही है, एक सौ बीस पे। अब यहाँ पे देखो नीचे वाली जो राशि होती है वो क्या होती है, मूल राशि होती है। और यहाँ पे हमें इसका मान दिया हुआ इतना, वास्तविक खपत कितनी है, दो सौ अस्सी किलोग्राम। यानी कि एक सौ बीस जो है वो किसको बता रहा है, दो सौ अस्सी किलोग्राम। दो सौ अस्सी किलोग्राम को बता रहा है। और खपत में कितनी कमी करना है हमें, कमी कितनी की है, पंद्रह की कमी की है, तो हमें उसको किलोग्राम में बताना है। तो किलोग्राम में कैसे बताएंगे, एक सौ बीस का मान ये है तो हम पंद्रह का निकाल सकते हैं यहाँ से, तो पंद्रह का निकाल लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे पंद्रह का निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एक का निकालेंगे तो कितना आएगा, दो सौ अस्सी बटे वा इस तरह से। अब पंद्रह का निकालना है तो पंद्रह से गुणा कर देंगे, यहाँ से जीरो से जीरो कट जाएगा तो अट्ठाईस बटे वा बारह गुणा पंद्रह। अब इसको हम काट देते हैं, तीन से काटते हैं फिर यहाँ पे इसको काट देंगे चार से सात बार, तो कितना आ जाएगा, सात गुणा पाँच कितना हो जाएगा, पैंतीस के जी, यानी कि पैंतीस किलोग्राम चीनी कम खरीदेगा आप, पैंतीस किलोग्राम चीनी कम खपत करेगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे कमी हो रही है तो कमी कितने की हो जाएगी, पैंतीस किलोग्राम की। हमने किया क्या, जैसे हमने पहले किया था वैसे ही किया। यहाँ पे मूल्य और जो व्यय था, जो खर्च था, उसको हम पहले की तरह जमाए। यहाँ पे छः प्रॉब्लम कर रहा था तो हम इस लाइन को क्या किया, छः से गुणा कर दिया, लेकिन ध्यान रखना ऊपरली और निचली से हमें कोई मतलब नहीं था, इसलिए हम यहाँ पे ऐसे कर पा रहे हैं। वरना यदि हम एक दूसरे के साथ काम करेंगे ना, तब इस तरह से गुणा नहीं करेंगे, तब हमें अलग प्रोसेस अपनाना पड़ेगा। यहाँ पे हमें केवल खपत की बात करनी थी, इसलिए मैं इसको छः से गुणा कर दिया, क्योंकि खपत पहले जितना परिवर्तन ये अनुपात में चलता है। यहाँ पे जो रेशो, ये जो वैल्यू आ रही है ये सब अनुपात में है, वास्तविक वैल्यू नहीं है। यहाँ पे वास्तविक वैल्यू तो यहाँ पे काम में ली है हमने कि टोटल इतना था पहले और हमें इतना कमी किया तो इसका मान हमने इस तरह से निकाल लिया। तो ये हो जाएगा question नंबर सत्तावन का आंसर। question नंबर अट्ठावन हम यहाँ पे कर रहे हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है चीनी का दाम है तीस प्रतिशत बढ़ जाता है और खर्च भी दस प्रतिशत बढ़ जाता है, जिससे वो क्या करता है, चीनी चालीस किलोग्राम चीनी कम खपत करता है। तो वास्तविक खपत हमें यहाँ पे ज्ञात करना है। अभी बताऊंगा कि वास्तविक कौन सी होती है और वर्तमान कौन सी होती है। यहाँ पे तीस प्रतिशत का मतलब मैं लिख सकता हूँ तीन बटेवा दस, दस प्रतिशत का मैं लिख सकता हूँ एक बटेवा दस। तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम दाम, यहाँ पे खपत और यहाँ पे खर्च। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, एक तो पहले की कंडीशन है, पहले की मतलब वास्तविक जो पहले थी वो तो वास्तव में, और बाद वाली कंडीशन ये होती है वर्तमान, यानी कि बाद में परिवर्तन हो गया, बाद में, यानी कि बाद की कंडीशन तो क्या हो जाएगी, वर्तमान में आ जाएगी, और ये पहले वाली कंडीशन क्या हो जाएगी, वास्तविक में चली जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दाम के अंदर क्या हो रहा है, वृद्धि हो रही है, यानी कि पहले दस था तो अब कितना हो जाएगा तेरह, यानी कि वर्तमान में कितना है दाम तेरह है। फिर खर्च की बात करें, पहले कितना था यहाँ पे दस, अभी खर्च कितना हो रहा है, वृद्धि हो रही है, तो दस प्लस एक कितना हो जाएगा ग्यारह। अब यहाँ पे खपत की बात करें तो कुल खर्च के अंदर दाम का हम भाग देंगे तो खपत आ जाएगी, यानी कि दस बटेवा दस, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा एक, खपत कितनी है एक। यहाँ पे भी हम करेंगे तो तेरह बटेवा ग्यारह, सॉरी खर्च कितना है यहाँ पे ग्यारह, तो ग्यारह के अंदर भाग देंगे तेरह का, तो ग्यारह बटेवा तेरह। अब आप देख सकते हो हमें किससे मतलब है, खपत से, खपत से मतलब है, यानी कि खपत से मतलब है तो ये खर्च किसी काम में नहीं आएगा, यहाँ पे दाम भी किसी काम में नहीं आने वाला। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है, तेरह का भाग देना हमें, तो इसके बजाय हम क्या करेंगे, पूरी लाइन को तेरह से गुणा कर देते हैं ताकि ये आसान हो जाए। तेरह से गुणा करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, इसको काट देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ तेरह, ये भी कट जाएगा और यहाँ पे कितना बच जाएगा ग्यारह, क्योंकि तेरह तो कट जाएगा यहाँ पे। तो अब हमारे पास जो कंडीशन है वो बदल गई, खपत कितनी रह गई हमारे पास तेरह, और यहाँ पे बाद में खपत कितनी हो गई ग्यारह, यानी कि हमने कमी कर दी। कितनी कमी की, दो की कमी की।
तो हमने कितनी कमी की, दो की। प्रश्न क्या बोल रहा है, प्रश्न बोल रहा है चालीस की कमी की है, यानी कि हमारा दो किसके बराबर, चालीस किलोग्राम के बराबर है। तो हमें क्या क्या हमें ज्ञात क्या करना है, वास्तविक खपत। वास्तविक कौन सी होती है, जो पहले वाली होती है वो वास्तविक होती है। इसका मतलब मुझे क्या ज्ञात करना है, तेरह का मान यहाँ पे ज्ञात करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से एक का मान निकाल लेता हूँ। एक का मान कितना हो जाएगा, दो का भाग देंगे, इधर दो का भाग देंगे तो एक आएगा, इधर दो का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, बीस के जी। अब मुझे किसका चाहिए, तेरह का चाहिए, तो तेरह से गुणा कर देता हूँ यहाँ पे। तेरह से गुणा करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा तेरह, यहाँ पे भी तेरह से गुणा करेंगे तो तेरह गुणा बीस तो कितना हो जाएगा, दो सौ साठ के जी। तो दो सौ साठ के जी क्या हो जाएगा, वास्तविक खपत। वास्तविक खपत कितनी हो गई उसकी, दो सौ साठ किलोग्राम। जो पहले लिखा हुआ वो वास्तविक है, जो बाद में लिखा हुआ वो वर्तमान है। तो ये हो जाएगा question नंबर अट्ठावन का आंसर। question नंबर उनसठ कर रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पे लिखा हुआ है जो चीनी का जो मूल्य है वो तीस प्रतिशत कम हो जाता है, खर्च सोलह प्रतिशत कम हो जाती है, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, बत्तीस किलो चीनी अधिक खरीदते हैं। तो हमें क्या बताना है, वर्तमान खपत यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे पहले की तरह लिखेंगे, यहाँ पे पहले मैं इसको प्रतिशत में बदल देता हूँ। ये क्या हो जाएगा, तीन बटेवा दस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सोलह बटेवा सौ लिख देता हूँ मैं इसको इस तरह से। तो यहाँ पे देखो, एक तो हमारे पास यहाँ पे मूल्य है, फिर यहाँ पे खपत हो जाएगी, और यहाँ पे हो जाएगा खर्च। पहले वाली कंडीशन ये होती है वास्तविक, बाद वाली कंडीशन ये क्या होती है, वर्तमान। अब यहाँ पे देखो मूल्य की बात करें तो मूल्य क्या हो रहा है, कम हो रहा है। पहले दस है तो बाद में कितना हो जाएगा, दस में से तीन कम करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात। खपत की बात यहाँ पे नहीं चल रही, यहाँ पे खर्च की बात चल रही है। तो पहले खर्च कितना है, सौ, बाद में कितना हो जाएगा, सौ में से सोलह घटाना है तो कितना हो जाएगा, चौरासी। अब यहाँ पे आप देख सकते हो खपत हमें ज्ञात करना तो खर्च के अंदर मूल्य का भाग देंगे, तो यानी कि सौ के अंदर हम दस का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, दस। यहाँ पे हम देखें तो चौरासी, इसके अंदर हम किसका भाग देंगे, सात का, क्योंकि खर्च के अंदर दाम का भाग देंगे, मूल्य का भाग देंगे तो खपत आ जाएगी, कितना आ जाएगी, बारह। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर हमारे पास दस है तो बढ़ के कितनी हो गई, बारह हो गई। और हमें यहाँ पे पर्सन में क्या बोल रहा है, बत्तीस, यहाँ पे कितना बढ़ रहा है, दो। पर्सन हमारा क्या बोल रहा है, बत्तीस, तो एक का मान कितना आ जाएगा हमारे पास, सोलह। या हमें ज्ञात क्या करना, वर्तमान खपत। वर्तमान खपत का मतलब हमें कितना ज्ञात करना, बारह ज्ञात करना। तो हम यहाँ पे डायरेक्ट कर लेते हैं इसको। डायरेक्ट कैसे करेंगे, हमें एक की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे हमें बारह लेके आना है ना, हम छः से गुणा कर लेते हैं। यहाँ पे भी छः से गुणा कर लेंगे हम, तो यहाँ पे छः से गुणा करेंगे तो बारह, क्योंकि हमें बारह का तो मान ज्ञात करना है। वर्तमान वाली क्या, वर्तमान वाली कौन सी है, बारह। तो यहाँ हमें बारह का मान ज्ञात करना, इधर भी हम गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ बानवे के जी। तो हमारे पास इसका आंसर कितना हो गया, एक सौ बानवे किलोग्राम। यानी कि वर्तमान खपत कितनी हो जाएगी, एक सौ बानवे किलोग्राम होगा। तो ये हो गया question नंबर उनसठ का आंसर। question नंबर हम साठ यहाँ पे कर रहे हैं। यहाँ पे केवल दाम वाली प्रतिशत दी हुई है। चीनी यहाँ पे बारह प्रतिशत कम हो रही है, देख लेता हूँ चीनी है या चीनी की बात कर रहा है। यहाँ पे चीनी क्या है, बारह प्रतिशत कम हो रही है और खर्च यहाँ पे तीन सौ रुपये के बारे में बोल रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो बीस प्रतिशत को मैं क्या लिख सकता हूँ, एक बटे पाँच, यानी कि चीनी का दाम है जो बीस प्रतिशत बढ़ रहा है तो बीस प्रतिशत को इस तरह से लिख सकते हैं। पहले की तरह हम इसको जमाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे एक तो हो जाएगा इसका दाम, एक हो जाएगा इसका खपत और एक हो जाएगा इसका खर्च। अब यहाँ पे देखो पहले वाली कंडीशन, ये जो पहले वाली कंडीशन होती है इसको हम वास्तविक बोलते हैं। अब होती है बाद वाली, बाद वाली को हम क्या बोलते हैं, वर्तमान। बाद वाली कंडीशन को हम बोलते हैं वर्तमान वाली कंडीशन, पहले वाली कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, वास्तविक कंडीशन। तो यहाँ पे देखो दाम के अंदर क्या हो रही है, बीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, यानी कि पहले पाँच था तो अब कितना हो जाएगा यहाँ पे, पहले कितना था, पाँच था, तो अब कितना हो जाएगा वृद्धि होकर छः। खपत की बात करेंगे तो खपत की बात यहाँ पे केवल इतना सा दे रखा है कि बारह प्रतिशत कम खर्च कर रहा है, इससे ज़्यादा हमें कुछ नहीं बोला यहाँ पे। खर्च की बात करेंगे यहाँ पे तो खर्च क्या है, दोनों कंडीशन में समान खर्च रख रहा है, यानी कि खर्च हमेशा फिक्स रहेगा। तो यहाँ पे हम इस तरह से निकाल लेते हैं इसका खर्च। यहाँ पे देखो खर्च फिक्स रखना है हमें, फिक्स रखने का मतलब क्या है कि यहाँ पे और यहाँ पे खर्च क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। एक तरीका तो आपको पता है कि यहाँ पे छः ले लें और यहाँ पे पाँच ले लें, इस तरह से हम खर्च हम यहाँ पे पता कर सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे खर्च डायरेक्ट दे रखा है तीन सौ, तो हम यहाँ पे तीन सौ भी यूज में ले सकते हैं कि यहाँ पे भी तीन सौ आना चाहिए, यहाँ पे भी तीन सौ आना चाहिए। तो हम एक बार इसी तरह से कर लेते हैं कि यहाँ पे छः ले लें हम, यहाँ पे कितना ले लें पाँच, तो हमारे पास यहाँ पे खर्च कितना आ जाएगा तीन सौ तीस और यहाँ पे भी कितना आ जाएगा तीस। तो यहाँ पे आप देख सकते हो खर्च हमारा इस तरह से आ जाएगा। तो खर्च यहाँ पे भी फिक्स है, यहाँ पे भी फिक्स है। आप कहोगे कि वास्तव में तो तीन सौ है, लेकिन हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हमारी ज़रूरत पड़ेगी तब हम बना लेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, इस तरह से आ गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पाँच से कितना हो गया छः। खपत में कमी कितनी हो रही है, एक की कमी हो रही है। यहाँ पे कितने की कमी हो रही है, बारह की, यानी कि जो हमारा एक है वो एक किसको बता रहा है, बारह को बता रहा है, बारह के जी। एक का मतलब कितना है, बारह के जी। तो इधर छः का मतलब कितना हो जाएगा, छः से गुणा करेंगे बहत्तर के जी। छः का मतलब कितना हो जाएगा, बहत्तर के जी। पाँच का मतलब कितना हो जाएगा, पाँच से गुणा करेंगे साठ के जी। तो आप देख सकते हो पहले, पहले का मतलब वास्तविक, वास्तविक कितने हो जाएगी छः, तो ये तो क्या हो जाएगा वास्तविक, वास्तविक खपत तो कितनी हो जाएगी हमारे पास बहत्तर के जी। और वर्तमान खपत, वर्तमान खपत कितनी हो जाएगी? साठ के जी। ये तो हो गई हमारे पास खपत। अब हमें इसका मूल्य भी बताना है, वास्तविक मूल्य और वर्तमान मूल्य। वर्तमान मूल्य कैसे बताएंगे? कुल खर्च हमारे पास कितना है? तीन सौ। मैं यहाँ पे यहाँ पे मिटा के लिख देता हूँ अब आगे। वर्तमान मूल्य, मूल्य कैसे आएगा? जितना हमारे पास खर्च है, खर्च कितना है? तीन सौ। खपत कितने कर रहे हैं हम यहाँ पे, वर्तमान की बात कर रहे हैं तो वर्तमान में हम कितना खपत कर रहे हैं? साठ। तो यहाँ पे हम काटेंगे तो कितना आ जाएगा? पाँच, क्योंकि जीरो से जीरो कटा जाएगा और पाँच छः का भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा? पाँच बार, यानी कि पाँच के जी प्रति, सॉरी यहाँ पे रुपये आएगा, पाँच रुपये प्रति के जी। ये हो जाएगी उसके पास क्या? वर्तमान मूल्य हो जाएगा। अब बाद वाला यानी कि वास्तविक, वास्तविक का मतलब जो पहले था, तो वास्तविक, वास्तविक मूल्य कैसे निकालेंगे? हमारे पास टोटल कितना है? तीन सौ, और हम खपत कितनी कर रहे हैं? बहत्तर की। तो यहाँ से हम काट देंगे इसको।